उत्रा खर्ण में आस्मानी अटैक, पस्थ हुआ पहाड बादल फटने से उस्वान पर आई नदिया, नाले हुए विक्रान, पहाडों पर पुरा हाल मौनसूम से पहले उत्रा खंड में ये हाल आगे क्या होगा बादल फटा, पहाड तोड बारिश हुए, फिर क्या हुआ इस वीडियो को देखिए पहाडियों पर इतनी बारिश हुई कि पानी मौत बन कर दोड़ने लगी से पानी के रास्ते में जो भी आया, बहता हुआ चला गया खुद्रत के कियामत का ये घौफनाक मंजर उत्रा खंड के पाड़ी का है जहां भीशन गर्मी के बीच भारी बारिश हुई पाड़ी में बादल फटने से बारिश हुई फिर क्या था, पहाड़ीों से पानी और मलबा सहला बन कर नीचे आने रगा और उसके रास्ते में जो भी आया, वो तबाह हो गया पहाड़ीों पर जिंदगी कितनी दुश्वार होती है, ये तस्वीर उसी की तकरीब कर रही है पौडी में हालात को देखते हुए जिला प्रशासन भी एक्शन मोड में आ गया है स्रीम आशीश चोहान ने उग जिलादिकारी श्रीनगर को तुरंत प्रभावित इलाके में पहुँचने की निर्देश दिये हैं राजस्व विबा की टीम को भी प्रभावित छेत्र में रवाना कर दिया गया है आज अचानक से जो अतीब रश्री हुई है बैजरों के आसपास के लाके में तो चार गाउन में कुछ शतियें भी सूचना है यहां पर हमारे स्टेट हाईव है 32 उसके किलोमेटर 10-11 में भी 30 मीटर के स्ट्रेच जो है बहए गया है तो संबन में SDM को XCN PWD साथ ही जो आपकी UPCN के XCN जलसेसाना CMO और DSO कर देशित किया गया है तकान इसमें लोगी राहत संबन्दी कारवाई की जानी इस पूरे लाके में को करने के लिए में अभी तक किसी पिसमी जन्हानों की को सुच लाने में खुछ सांबने शक्रिया है तो उद्री को प्लूब एक आउसर करें दिए उद्राखन में प्री मौन्सून से एक तरफ लोगों को गर्मी से राहत मिली है तो दूसरी तरफ कहर भी बरपाया है पौडी से ये डरावी तस्वीरे सामने आई है सेलाब में कई घर, गोशाला और सड़के बह गई भारी बारिश से जिले के कई इलाखों में आपदा जैसे हालात पैदा कर दिए हैं ऐसे में चार धाम यात्रा में आने वाले यात्रीयों को विशेश एसी हाद बरतने की ज़रूरत है क्योंकि अभी पॉड़ी में मौन्सूम से पहले हुई इस बारिश ने हालाद बहुत भयावे कर दिये हैं तो चारधान व्यात्रा के कड़े सक्रे इलाकों में हालाद और डरावने हो सकते हैं भ्यूरो रिपोर्ट श्रेश्ट उत्राखन श्रेश्ट उत्राखन पर खपरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें बेल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेश्ट उत्राखन